लाल किला दोस्तों मैं इसे एक साधारन लाल पत्थर से निर्मित किला नहीं कहूंगा क्योंकि इसके पीछे बहुत सारी ऐसी एतिहासी घटना हो चुकी है और ये शांत लाल किला इस भीड भाड के इलाके में आज भी वैसे ही इस्थित है इस किले को पाचवे मुगल सासक साजहा ने अपने राजधानी के लिए चुना था ताजमहल की भाती यह लाल किला भी यम्ना नदी के किनारे आगरा में स्थित है 1649 में लाल किले का निर्मान सुरू हुआ मजदूरों, कारिगरों, सिल्ब कारों की कड़ी मेहनत के बाद 9 साल में यह लाल किला बनकर तैयार हुआ चुकि साजहा को आगरा की गर्मी कभी पसंद नहीं आई आगरा से थोड़ी दूर राजधानी बनाई गए और राजधानी का नाम साजहानाबाद रखा गया और वही साजहानाबाद आज देली है लाल किले की पीछे की दिवार 60 फिट की बनाई गई और सामने की 110 फिट की बनाई गई है दोस्तो इतना खुबसूरत जो कीला आप देखरो तो यह तो शाजहां के द्वारा बनाया गया था लेकिन सबसे ज्यादा शाशन करने वाला और अंजिप था जो कि साजहां का पुत्र था अगुदू अगर कोई एंटर हो जाता है यहां से गरम पानी निकलेगा नाली दिखरी है यहां से गरम पानी निकलेगा और वहां से वो लोग बड़े बड़े पत्थर नीचे रोल डाउन करेंगे उससे क्या होगा वहला गेट ब्लॉक रहा है तो अब गरम पानी भी है और स्टोन उधर से पत्थर भी है इतने बड़े इतिहास के साथ शे को बचाने की भी पूरी कोशिस की जा रही है प्रती दिन यहां पे काम किया जाता है पता है शाजहां को क्यों बंद रखा था यहां पे ब्रह्मन करने के सुरुवात से अंतिम दौर तक आपको ग्लियरियां यहां पे बहुत जादा दिखेगी हर तरफ आपको खुबसूरत यह ग्लियरियां हमेशा दिखेगी और यह डरती नहीं है आपके सामने हमेशा आएगी खाने की दोड़ में चलिए लेकर के मैं आपको चलता हूँ जहांगीर का साही बाथ टब इतना बड़ा बाथ टब दोस्तो मैंने आज तक पहले कभी नहीं देखा और बाथ टब के अंदर सीडियां भी लगी हुई है दोस्तो साजहां बहुत बड़े सौकीन थे इमारत बनवाने में वो दूसरा ताजमहल भी बनाना चाहते थे पूरी वीडियो देखे दोस्तो मैं आपको बताऊँगा आखिल क्या ऐसा हुआ जो साजहां का इतना बड़ा सपना टूट सा गया कर दोस्तो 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 झाल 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 झाल